फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy S22 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है, तो आपकी स्क्रीन के सामने पेज आएगा। इस पेज में आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है हो जाती है रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों एक बात और ध्यान रखनी है, यहाँ पर दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्टेटस बार होता है ना, इसमें अगर आपका ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ अगर कनेक्टेड होगा तो आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन के ब्लूटूथ को बंद करके रखना है। और अगर आपका मोबाइल फ़ोन का एयरप्लेन मोड या अगर आपका चालू रहता है तो इसे भी आपको बंद करके रखना है। अगर आपका मोबाइल फ़ोन साइलेंट मोड पर एक्टिवेट है तो फ़ोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है, ठीक है ना। तो इससे ये जो मैंने आपको तीन सेटिंग बताई है ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहेगी ना तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो इन सेटिंग्स को आपको बंद रखना है। इन सेटिंग्स को आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, बाकी समय आपको इन्हें बंद करके रखना है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको यहाँ पर जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कभी कभार पता नहीं लगता कि फ़ोन में अपडेट आया हुआ है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेट ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ कमियाँ आने लग जाती हैं। तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू करना है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे की साइड आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा, ये नीचे की साइड सॉफ्टवेयर अपडेट का, इसे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे आपको ये डाउनलोड इंस्टॉल का ऑप्शन टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन यहाँ पे दिखा हुआ लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको जो अपने मोबाइल फ़ोन का स्पीकर होता है ना उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को ना हल्के हाथ हल्के हाथों से किसी ब्रश या कॉटन या जैसे भी करके साफ कर लेना है, लेकिन ध्यान रखना है स्पीकर को साफ करते समय आपको ज़्यादा ताकत या प्रेशर या दबाव नहीं लगाना है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स है ना वो डैमेज हो सकते हैं और मोबाइल फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल ही ख़राब हो सकता है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है, देखिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर कोई भी काम नहीं करते हैं तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए।
सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड रीसेट का ऑप्शन शो होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की जो स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले ना दो बातों का आपको ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा का सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फोन वहाँ पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी के कारण आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा, ठीक है।